तापदी की शुरूआत में, एक संत हुए यूरोप में, जिनका नाम था वेलेंटाइन, ये हुए रोम में, और उस समय रोम का राजा था क्लॉडियस, बड़ा खुरूर आतंकी, उसकी क्रूर तावर आतंकी कि किस्से यूरोप के इतिहास में भरे पड़े, तो कलॉडियस जो है कहता है कि भई हम तो महान यूरोपियन परंपरा के वाहख हैं जिसमें इस्त्री को तो रखेल बना के ही रखा जा सकता है पत्मी का दरजा उसको देना मूर्खता है उसी कलॉडियस के राज्य में ये वेलेंटाइन हो गए जो गाउं गाउं गूम गूम के कहते थे कि भाई, शादी करो, शादी करके रहो और एक पत्नी के साथ रहो साहित के का थोड़ा अध्यन किया और भारती साहित के से उन्हें पता चला कि एक पत्नी के साथ रहना एक इस्तरी के साथ रहना कितना सुखद होता है उसमें कॉम्प्लिकेशन्स कम होते हैं उसमें बीमारियां कम होती हैं वेनरल डिसीजिस बहुत कम होते हैं ये सब उन्होंने पढ़ लिया और ये भारत का साहित क्यों को मिला कैसे ये मिला इस तरीके से कि भारत का व्यापार बहुत चला है यूरोप के लोगों के साथ वाया अफ्रीका अच्वें शताबदी के शुरुआत में और चौथी शताबदी के अंत में वेलेंटाइन को भारत का कोई शास्त्र मिल गया उसका उन्होंने अध्यन कर लिया अध्यन करके पता चला कि भारत की परिवार व्यवस्था कुछ इस तरह की है तो उन्होंने भरपूर प्रचार किया पूरे रोम में घूम घूम कर कि शादी करो शादी के बाद रहो तो वेलेंटाइन मशूर हो गए रोम में शादी कराने के लिए तो वो क्या करते थे याख्यान देते थे गाओं गाओं जाके और लोगों को समझाते थे शादी करने के क्या फाइदे है और शादी करने के बाद शारीरिक संबंद रखने के क्या फाइदे है वो सब समझाया करते थे क्लॉडियस जो था उनसे चुड़ता था हमेशे क्लॉडियस ये कहता था कि हमारी जो महान पर्मपरा है यूरोप की शादी नहीं करने की उसका ये नाश करने में लगे हुए बहुत जादा गुस्सा जब आया क्लॉडियस को तो Clodius ने क्या किया? Venantine को फासी पर चढ़ाने का आदेश दे दिया राजा जो होता था वो कोई भी आदेश दे सकता था राजा के मुझते हुए शब्दे ही कानून माने जाते थे तो Clodius ने Venantine को फासी पर चढ़ाने का आदेश दे दिया और 14.if revealingi सन 498 को सब दुखी हो गए और वो सब इकठे हुए और यूरोप में आपको शायद मालूम है या नहीं सन 1950 तक फासी देने की परंपरा खुले मैदान में होती थी दंड जो है ना फासी जैसा वो सब के सामने दिया जाता था तो क्लॉडियस ने जान बूच कर क्या किया कि जिनकी शादियां करा दी थी वेलेंटाइन ने वेलेंटाइन वैसे चर्च में पादरी थे तो वो क्या करते थे चर्च में लाके शादियां कराते थे बच्चों की तो जिनकी शादियां कराई थी क्लॉडियस ने उन सब को एकठा करके उनके सामने क्लॉडियस के अधिकारियों ने वेलेंटाइन को फासी पे चड़ा दिया तो उनके जो चेले चपाटे थे वेलेंटाइन के वो सब बहुत दुखी हुए तो उनके दुखत याद में 14 फरवरी 498 वैसे उन्होंने वेलेंटाइन डे मनाना शुरू कर दिया तो उस दिन से यूरोप में वेलेंटाइन डे मनाया जाता है माने वेलेंटाइन एक ऐसे व्यक्ति जो शादियां कराते फिरते थे उनको चूकि राजा ने फासी की सजा दे दे तो उनकी याद में Valentine Day मनाया जाता है ये है Valentine Day की history अब हमारे यह जो Valentine आ गया है इस्कूलों में, कॉलेजों में बड़े धूम धाम से मनाया जा रहा है और हमारे लड़के लड़कियां बिना सोचे समझे एक दूसरे को card दे रहे हैं Valentine Day के card छपने लगे और उस पर अंग्रेजी में लिखा होता है Would you be my Valentine this year? Would you be my Valentine this year? और ये जो लड़के लड़कियां है इनको कुछ सोच समझतो है ने तो ये अपने दादा दादी को भी वोई card दे देते Would you be my Valentine this year? अपने मम्मी पंपा को card दे देते Would you be my Valentine? परिवार में बच्चों को पालने की परंपरा हजारों साल से नहीं है एक बार और दूसरी बात एक और जिससे भी ज़्यादा गंबीर है कि यूरोप के परिवारों में बच्चे किस बाप के हैं ये पता करना एकदम मुश्किन है बहुत मुश्किन है कारण क्या है वहाँ जो शारीरिक संबंद है वो इतने खुले है इतने फ्री है कि कोई भी किसी के साथ जाए और जिन समाजों में शारीरिक संबंद बहुत खुले होते हैं जहां पर शारीरिक शंबंदों में liberalization होता है वहाँ पर बाप का पता करना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो मा जानती नहीं है क्योंकि पता नहीं कितनों से संसर्ग वो करती है और ये ऐसा क्यों होता है वो ये कहते हैं सेक्स ही जिन्दगी का चरम आनंद है इसके अलावा कुछ नहीं है तो सेक्स भोगने के लिए एक स्पती से संटुष्ट होते है तो ठीक है नहीं तो दो के पास, तीन के पास, पाच के पास, दस के पास, बीस के पास, पचास के पास, वाच्वाच कोय फर since संटुष्ट ही ही जिन्दगी का चर्म आनंद है ज्यान रखना और ये प्लेटो कहता है, अरस्तू कहता है, लिबिनिट्स कहता है, दिकारते कहता है, रूसो कहता है सारे फिलोसफर कहते हैं कि हमारी जिन्दगी का चरमानदी ये है सेक्स में डूबना तो एक से नहीं मिलेगा तो दूसरा दूसरे से नहीं मिले तीसरा तीसरे से नहीं मिले चौथा इसलिए शारिरिक संबंदों में कोई मर्यादा नहीं है इसलिए वहाँ विवाह करना जरूरी नहीं है इसलिए यूरोप में विवाह नहीं होते हैं आपको मालूम है आज भी यूरोप में सत्तर प्रतिशत दिना विवाह के लोग रहते हैं एक हंग्रेजी में आजकल शब्द आया है लिव इन रिलेशन्शिप बहुत चल रहा है इसका मतलब है दिना विवाह के साथ साथ रहना दो दिन एक के साथ रहना तीन दिन दूसरे के साथ पांच दिन तीसरे के साथ महीने चौते के साथ दो महीने पांच में के साथ साल बर में दस बीस बदल दो ये आज की परंपरा नहीं है हजारों साल की तो विवाह होता नहीं है बिना विवाह के ही सब होता है तो विवाह की परंपरा भी नहीं है माननिता भी नहीं है इसलिए विवाह करना कराना वहाँ कुछ महत्वपूर बात नहीं मानने चाथे अब जहां सेक्स संबंद ही जिंदगी का सारा उतकर्ष है चरम है तो वहाँ फिर माननिता क्या है वहां माननेता ये है कि इस्तुरी और पुरुश ऐसे ही हैं जैसे इस्तेमाल करने वाली वस्तुएं जब तक मजा देती हैं इस्तेमाल करो जिस दिन नहीं देती है फेट दो नहीं ले आओ तो महिला जब तक आनंद दे रही है तब तक रखो जिस दिन बेकार हो गई घर के बाहर निकालो दूसरी ले आओ बजार में मिलती है अब परिणाम क्या होता है कि एक साथ बहुत सारी महिलाओं से शारीरिक संबंद रखना तो पता कैसे चले बाब कौन सा है अब जहां सेक्स संबंद ही जिन्दगी का सारा उतकर्ष है चरम है तो वहाँ फिर माननिता क्या है वहाँ माननिता ये है कि इस्तरी और पुरुश ऐसे ही हैं जैसे इस्तेमाल करने वाली वस्तूएं जब तक मजा देती हैं इस्तेमाल करो जिस दिन नहीं देती है फेख दो नहीं ले आओ तो महिला जब तक आनंद दे रही है तब तक रखो जिस दिन बेकार हो गई घर के बाहर निकालो दूसरी ले आओ बजार में मिलती है अब परिणाम क्या होता है कि एक साथ बहुत सारी महिलाओं से शारिरिक संबंद रखना तो पता कैसे चले बाप कौन सा है बिना शादी के बच्चे होंगे तो पता कैसे चले बाप कौन सा है तो इसलिए यूरोप में परिवार बनता नहीं है परिवार तो कुछ निश्चित बिंदू से शुरू होता है ना परिवार तो ऐसे शुरू होता मेरी मा ने का देख ये तेरे पिताजी है बस वहीं से शुरू हुआ वहाँ कोई मा ये कह नहीं सकती कि ये तेरे पिताजी पता ही नहीं है उसको कौन सा पिताजी है और ये एक दो साल नहीं रहा है धाई हजार साल ये रहा है और धाई हजार साल में कम जादा होता रहा आज भी 2006 में यूरोप में यही चल रहा है मैक्सिमम लोग लिव इन रिलेशन्शिप में हैं दरम पत्नी और पती बनके नहीं है girlfriend, boyfriend है पती-पत्नी नहीं जो हमारी परिभाशा है ना पती-पत्नी की नहीं तो वहाँ फिर होता क्या है वहाँ फिर होता ये है कि जब इतने सारे लोगों से इतने तरह के संबंदाप रखें तो सबसे ज़्यादा falleneral diseases sex, janit row सबसे ज़्यादा इसी समाज में सबसे ज़्यादा और आजकल तो आप सुनते हैं ना बार बार वफादार रहो एकी पत्मी से संपर्ख रखो नहीं तो ये हो जाएगा ये हो जाएगा यूरोप में ये कहानी धाई जार साल से ऐसे ही चल रहे है फिर बीच बीच में कुछ लोग ऐसे आए यूरोप में जिनोंने इसको बदलने की कोशिश के बीच बीच में उनके समाज में ऐसे लोगों ने जन लिया वो कहने लगे कि यह अच्छा नहीं है गलत है इसमें कुछ लिमिटेशन्स करो नियम बांदो परिवार बनाओ शादियां करो शादियों के साथ रहो ऐसे कुछ लोग आते रहे लेकिन उनको जिन्दा नहीं रहने दिया समाज अब मैं कहानी सुनाता हूँ ऐसे ही एक यूरोपियन व्यक्ती थे जो आज से लगबग सोले सो साल पहले यूरोप में पैदा हुए उनका नाम था वेलेंटाइन और ये कहानी है 478 AD AD माने इसा की मृत्यू के बाद आफ्टर डेथ आज से लगबग 1300 साले 1300 साल पहले की कहानी एक वेलेंटाइन नाम के महापुरुष ने जनम लिया जो ये कहता था कि हम जो शारीरिक संबंद रखते हैं कुत्तों की तरह से, जानवरों की तरह से ये अच्छे नहीं है इन में से ये खराबी, ये खराबी तो इनको ठीक करो एक पती, एक पत्मी के साथ रहो विवा करके रहो शारीरिक संबंदों को उसके बाद ही शुरू करो ऐसी ऐसी वो बाते करते थे और वो वेलेंटाइन भाशे जो जो नौजवान उनके संपर्क में आते थे उनको यही सिखाते थे रोज उनका भाशन यही चलता था संयोक से वो चर्च के पादरी हो गए तो चर्च में आने वाले हर आदमी को यही बोलते थे कि भाई शादी कर लो तब ही संबंद रखो बिना शादी के संबंद मत रखो तो कोई-कोई उनसे पूछता था कि आपको यह वाईरस कहां से घुज गया यह तो यूरोप में है नहीं कहीं तो वो कहते थे कि आज कल मैं इस्ट वन फिलोसफी का अध्यन कर रहा हूँ उसमें यह समझ में आ रहा है इस्ट समझते यह इस्ट माने भारत आज से 1600 साल पहले 1700 साल पहले का भारत पूरा इस्ट लगबग वही था चीन में भारतिय सब्विता बुद्दिजम इंडोनेशिया मलेशिया में भारतिय सब्विता बुद्दिजम जितनी दूर तक नजर जाती है इस्ट और फार इस्ट में सब जगे भारत और भारती था ये boundary तो अभी बनी तो वो कह रहे हैं कि मैं आज कल Eastern philosophy का अध्यन कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि वो perfect है उसी के लिए मैं चाहता हूँ कि आप ये मानो तो कुछ लोग मानते थे तो वो Valentine पता ही क्या करते थे चर्च में बच्चों की शादियां कराते थे चर्च में बच्चों की शादियां कराते और एएए दो नहीं उन्होंने सेकणों शादियां करें जिस समय ये Valentine हुए उस समय रोम में एक राजा था उसका नाम था Claudius बड़ा राजा था संबराठ है चक्रवर्ती संब्राइए क्लॉडियस ने कहा कि ये जो आदमी है वेलेंटाइन हमारी यूरोप की परंपरा को बिगाल रहा है हम बिना शादी करके रहने वाले लोग मौज मजे में डूबने वाले लोग और ये सब को शादियां करवाता फिर रहा है तो क्लॉडियस ने एक दिन आदेश दिया कि वेलेंटाइन को पकड़ के लो तो गया वेलेंटाइन वेलेंटाइन को पूचा तुम ये क्या गर्लत काम कर रहे हो अधर्म फेला रहे हो अब संस्कृती ला रहे हो हमको ये मंजूर नहीं है वगरा वगरा तो उसने का कि मुझे ऐसा लगता है कि यही ठीक है तो क्लॉडियस ने उसकी एक न सुनी और उसको फांसी की सजा का आदेश दे दिया तो चौदर फरवरी सन 498 को वेलेंटाइन को फांसी हो गई आरोब क्या था कि वो बच्चों की शादियां कराते है इसलिए फांसी हो गई माने शादी कराना जुर्म है तो फांसी हो गई जिस दिन उनको फांसी हुई तो जिन बच्चों ने वेलेंटाइन के कहने पर शादिया की थी उन्होंने वो दिन वेलेंटाइन डे मनाना शुरू करते हैं अब ये वेलेंटाइन डे की कहानी है यूरोप में वेलेंटाइन डे होता है क्योंकि वहाँ शादी नहीं होती और जो कर ले वो वेलेंटाइन डे मनाता है अब भारत में बिना अकल, बिना सोचे, बिना समझे हमने वेलेंटाइन डे चानु कर दिया इस्कूलों में,कॉलिजों में पागलों की तरह से वेलेंटाइन डे,वेलेंटाइन डे वेलेंटाइन डे और इस धन्दे में बड़ी-बड़ी कंपनिया लग गई जिनको گ्रीटिंग कार्ड बेचने हैं वेलेंटाइन डे का ग्रीटिंग कार्ड वेलेंटाइन डे का गेफ्ट और वेलेंटाइन डे का तो मिठाई और वेलेंटाइन डे का तो ये और वेलेंटाइन डे का वो और टीवी चैनलों ने धुआ थार उसका प्रचार कर दिया तो गली महले छोटे-छोटे बच्चे ददस बारे-बारे साल के वेलेंटाइन डे में फसे हुआ है और ऐसे मूर्ख हैं कि वो जो कार्ड भेजते हैं उसमें लिखते हैं वुड यू भी माई वेलेंटाइन इसका सही मतलब है कि आप मेरे साथ शादी करोगे और वो एक को नहीं ददस को भेज देते हैं, बीस-बीस को भेज देते हैं पच्चिस-पच्चिस को, वुड यू भी माई वेलेंटाइन अभी मैं तो एक दिन तंग हो गया, परिशान हो गया बंबई में मैं एक सजजन के घर खाना खाने गया तो उनके घर में एक दादा जी है दादा जी पैसर साल के उनको 25 ग्रिटिंग काड आये है लिखा हुआ बुड यू भी माई वैलेंटाइन लिखने वाले कौन है 55 साल के लड़के लड़किया वो दादा जी को वैलेंटाइन बना रहे है वहाँ शादिया नहीं होती है शादी कराने वाला कोई पैदा हो जाए तो उसको फांसी हो जाती है इसलिए वो कभी कभी ऐसे लोगों को याद करने के लिए कुछ सेलिबरेट करते हैं हम उनकी नकल करें ये बिल्कुल जरूरी नहीं